नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel daily Hisar breaking news 2.0। अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। अब चलते हैं खबर की तरफ।
सोशल मीडिया पर हथियार सहित फोटो अपलोड करना अब महंगा पड़ सकता है। पुलिस इन दिनों सोशल मीडिया अकाउंट्स पर नजर रख रही है। हिसार में पुलिस ने सोशल मीडिया पर हथियारों के प्रदर्शन करने वाले सात युवकों के खिलाफ केस दर्ज किया है। वैसे सोशल साइट्स पर इन दिनों हथियार के साथ अपनी फ़ोटो पोस्ट करने का चलन सा हो गया है। कुछ लोग तो कई हथियारों के साथ अपनी फ़ोटो अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर पोस्ट कर समाज में दहशत फैलाने का प्रयास करते हैं, जो कि गैर कानूनी है। समूह में हथियारों का प्रदर्शन करते हुए फ़ोटो दिखाना भी आम बात हो गई है। हथियारों का प्रदर्शन करने वालों की निगरानी कर उनकी सूची तैयार की जा रही है। पुलिस उनके खिलाफ अभियोग अंकित कर उनकी गिरफ्तारी भी सुनिश्चित करेगी। इसके साथ ही उनके शस्त्र लाइसेंस को रद्द करवाने की कार्रवाई भी शुरू होगी। हिसार पुलिस अधीक्षक लोकेंद्र सिंह का कहना, हिसार पुलिस ने हथियारों के साथ फोटो और वीडियो अपलोड करने वालों के खिलाफ सख्ती के साथ निपटने की तैयारी कर ली है। पुलिस सोशल मीडिया पर निगरानी कर रही है। साथ ही सोशल मीडिया पर हथियारों के साथ फोटो और वीडियो अपलोड करने वालों का डाटा तैयार किया जा रहा है। थाना आज़ाद नगर हिसार में सात व्यक्तियों के खिलाफ हथियार सहित फोटो सोशल मीडिया पर अपलोड करने के मामले में शस्त्र अधिनियम के तहत अभियोग अंकित किया गया है। सोशल मीडिया पर हथियारों का प्रदर्शन करने के संबंध में जांच करने पर हथियारों के साथ छपी फोटोज की पहचान की गई। फोटो अपलोड करने वाले आपस में दोस्त हैं, जिनके खिलाफ पूर्व में भी अवैध हथियार रखने व अन्य अभियोग अंकित है। पुलिस जांच में पाया गया कि उपरोक्त सभी ने हथियारों के साथ फोटोज हिंदवान, टोकस, आज़ादनगर, हिसार, गंगवा व अन्य जगहों पर खींची है, जिन्होंने अवैध हथियारों के साथ सोशल मीडिया पर अपलोड की गई है। पुलिस अधीक्षक ने कहा कि सोशल मीडिया पर हथियारों के साथ फोटो डालने वालों पर लगातार कार्रवाई की जा रही है। अभी हाल ही में थाना बरवाड़ा में एक व्यक्ति और थाना सदर हिसार में आठ व्यक्तियों के खिलाफ अभियोग अंकित किए गए थे, जिनको गिरफ्तार किया जाएगा।
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।